नमस्कार दोस्तों, मैं Doctor Manish आप सबका स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एस्प्रिन के बारे में। एस्प्रिन जो होती है वो बहुत ज़्यादा प्रयोग होने वाली दवाइयाँ हैं और ख़ास करके बुज़ुर्ग लोग जो होते हैं वो तो बहुत सारे लोग जो हैं एस्प्रिन का प्रयोग करते हैं, लेकिन एस्प्रिन को ज़्यादातर लोग जो हैं वो ecosprin के नाम से जानते हैं, ecosprin. और कुछ कुछ जो लोग हैं वो ecosprin प्लस इसके साथ एक और दवाई होती है प्लस इसके साथ क्लोपिडोग्रिल, ठीक है जी, क्लोपिडोग्रिल का कॉम्बिनेशन में आती है, उसका प्रयोग करते हैं। तो अभी हम आगे वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि इसके बारे में हम बहुत सारी चीज़ें बात करने वाले हैं और इसका कहाँ पर प्रयोग करना चाहिए, इससे रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात करेंगे कि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, मतलब ये दवा, जो दवाई है वो किस प्रकार से काम करती है। तो देखिए ये जो दवाई होती है वो inhibit, it inhibits platelets aggregation. तो इनहिबिट का मतलब होता है कि रोकना, और प्लेटलेट्स से आप सभी लोग प्लेटलेट्स को जानते हैं, एग्रीगेशन उनके इकट्ठे होने से उनको रोकती है। तो जो भी बीमारियां होती हैं जिनमें प्लेटलेट्स इकट्ठा होकर के कोई भी नुकसान कर सकती है, कोई भी समस्या खड़ी कर सकती है, उन्हीं सभी, उन सभी स्थितियों में ये इस दवाई का प्रयोग करेंगे ताकि जो है प्लेटलेट्स इकट्ठी ना हो और प्लेटलेट्स का जो एग्रीगेशन हो रहा है, प्लेटलेट्स इकट्ठी ना हो, ठीक है जी। इसके साथ साथ इसके कुछ और भी एक्शन होते हैं, जैसे कि एंटीपायरेटिक, यानी कि ये जो दवाई है ये एंटीपायरेटिक मीन्स होता है बुखार उतारना। ये दवाई है ये बुखार उतारने में भी मदद करती है, बुखार उतारने वाली दवाइयों के ग्रुप में भी ये शामिल है। इसके साथ साथ एनाल्जेसिक प्रॉपर्टी होती है। एनाल्जेसिक का मतलब होता है पेन किलर, ठीक है जी, पेन किलर, दर्द निवारक जो दवाइयाँ होती हैं, एनाल्जेसिक भी काम करती है। बहुत सारे लोग पहले इसको एनाल्जेसिक मेडिसिन के रूप में लेते थे। एनाल्जेसिक मेडिसिन के रूप में लेने से दिक्कत क्या थी, अब आज पहले इसका टीवी पर ऐड भी आता था, अब आप लोग इसका टीवी पर ऐड नहीं देखते होंगे। तो क्यों नहीं देते? क्योंकि मान लीजिए किसी को सर में दर्द है, सर में दर्द हुआ तो उस व्यक्ति ने पहले वो क्या करता था कि बहुत सारे लोग जो हैं इस दवाई को ले लेते थे, एस्प्रिन को। लेकिन यदि किसी को सर में दर्द है तो सर में दर्द होने का एक और कारण हो सकता है, वो हो सकता है यदि किसी व्यक्ति का बीपी बढ़ जाए। मान लीजिए किसी व्यक्ति का बीपी जो है वो 220 हो चुका है ऊपर का और नीचे का 120, ठीक है जी, यानी कि बीपी बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है, तो ऐसी स्थिति में उस व्यक्ति को क्या हो जाएगा, सर में दर्द हो जाएगा। सर में दर्द हुआ, उस व्यक्ति ने ये जो दवाई है ये दवाई ले ली। इस दवाई का क्या काम होता है कि ये ब्लड को, ब्लड को पतला करती है, प्लेटलेट्स को कम करती है। तो यदि 220 बीपी में इस दवाई को दे देंगे तो क्या हो सकता है, उस व्यक्ति के ब्रेन के अंदर हैमरेज हो सकता है। तो उस व्यक्ति के को क्या, कई बार क्या हो जाता था कि उन लोगों को ब्रेन हैमरेज हो जाता था। और इसमें सिर्फ बुजुर्ग लोग नहीं होते थे, इसमें जो है ब्रेन हैमरेज में जवान लोग भी हो सकते थे। तो आजकल जो है इसका प्रयोग दर्द वाली जो पेन किलर के रूप में नहीं करते हैं, अब इसका पेन किलर रूप नहीं हो, इसलिए जो है टीवी पर इसका ऐड भी आना बंद हो गया है। अब हम बात करते हैं कि ऑनसेट कितनी देर में ये जो दवाई है अपना काम शुरू कर देती है। तो पीओ, पीओ का मतलब होता है परोरल, मुंह से, मुंह से जब लेते हैं इस गोली को तो ये पाँच से लेकर के तीस मिनट के अंदर अपना काम शुरू कर देती है। अब देखिए इसमें दो प्रकार की दवाइयाँ आती हैं, एक आती है एंट्रिक कोटेड, तो जो कोटेड दवाइयाँ होती हैं, ठीक है जी, जो कोटेड दवाइयाँ होती हैं वो थोड़ा लेट एक्शन करती हैं, पर पाँच से लेकर के तीस मिनट के अंदर ये अपना काम शुरू कर देती है। ड्यूरेशन, कितने समय तक ये काम करती है, यदि परोरल ली जाए तो चार से लेकर के छः घंटे तक इसका एक्शन रहता है, इसका समय रहता है। डिस्ट्रीब्यूशन वगैरह बॉडी में ये अभी हम डिस्कस नहीं करेंगे। आगे हम बात करते हैं मेटाबॉलिज्म। मेटाबॉलिज्म को hindi में बोलते हैं उपापचय, और मेटाबॉलिज्म जो है इसका वाया लीवर, लीवर के द्वारा इसका जो है मेटाबॉलिज्म होता है, लीवर के द्वारा मेटाबॉलिज्म होता है। और मेटाबोलाइट्स यानी कि इसका जब लीवर इसका मेटाबॉलिज्म कर देता है, इसका यूटिलाइजेशन कर देता है, तो उसके बाद में कुछ तत्व बन जाते हैं जो वेस्ट प्रोडक्ट्स या इसके जो हैं बाई प्रोडक्ट्स होते हैं, उनको मेटाबोलाइट्स बोलते हैं। तो मेटाबोलाइट्स जो होते हैं वो ये नाम दिए गए हैं, आप लोग वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। इसके साथ साथ हम बात करेंगे कि एलिमिनेशन मतलब निवारण, इसका जो है हमारी बॉडी से किस प्रकार से एलिमिनेशन होती है, हमारी बॉडी इसको किस प्रकार से हमारे शरीर से निकालती है। तो पहले तो बात करते हैं हाफ लाइफ की। उसका मतलब होता है कि प्लाज्मा के अंदर किसी भी दवाई की मात्रा जो होती है वो आधी कितनी देर में रह जाती है, तो उसको टी हाफ बोलते हैं, हाफ लाइफ। तो प्लाज्मा के अंदर इसकी जो हाफ लाइफ है वो दो से तीन घंटे की है। एक्सक्रीशन, बाहर निकलना बॉडी से, तो इसका जो एक्सक्रीशन होता है वो यूरिन के थ्रू होता है और अस्सी से लेकर के सौ परसेंट जो दवाई होती है वो यूरिन में निकल जाती है। ये आगे बात करेंगे कॉन्ट्रा इंडिकेशन, मनाही, किन किन स्थितियों में इस दवाई को नहीं लेना है, इसकी मनाही है। नासिड्स, नासिड्स क्या होती हैं, जो पेन किलर होती हैं, ठीक है जी, जैसे कि कोम्बिफ्लेम, ब्रूफेन, ठीक है, इस तरह की जो दवाइयाँ होती हैं, जिन लोगों को उनसे एलर्जी होती है, हाइपर सेंसिटिविटी होती है, उनको एस्पिरिन से भी हाइपर सेंसिटिविटी हो सकती है। या फिर जो है कोई व्यक्ति पहली बार सेवन कर रहा है और उसको किसी प्रकार की एलर्जिक रिएक्शन है तो नहीं लेते। अर्टिकेरिया, अर्टिकेरिया एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, हम इसके बारे में आगे जब वीडियो बनाएंगे बहुत ही जल्दी हम इसके ऊपर एक वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। तो ब्लीडिंग, जिन लोगों को जो है पहले कभी जीआई अल्सर हुए हैं, मतलब आंतों के अंदर से खून का रिसाव हुआ है, कोई ब्लीडिंग हुई है, खून की उल्टी आई है, या फिर लैट्रिन जो होती है उनको काली आई है, तो ऐसी स्थिति में, या जिन लोगों को अल्सर रहते हैं पेट में, या जिन लोगों को हीमोलाइटिक एनीमिया, हीमोलाइटिक का मतलब होता है कि जिसमें एच बी जो हीमोग्लोबिन होता है हमारी बॉडी का टूटने लग जाता है, तो ऐसा कोई एनीमिया उसके कारण खून की कमी हुई हो ब्लड टूटने के कारण, और तो उन लोगों में भी इसका प्रयोग नहीं करवाएंगे। और जिन लोगों में हेमरॉइड्स, बहुत सारे जो बुजुर्ग लोग होते हैं उनमें एज के, एज के साथ साथ जो है हेमरॉइड्स हो जाते हैं, हेमरॉइड्स को hindi में बोलते हैं बवासीर।
तो जिन लोगों में ऐसी स्थिति हो जाती है, जो महिलाएं बच्चों को दूध पिलाती हैं, ठीक है, लैक्टेटिंग मदर जो होती है बच्चों को दूध पिलाती हैं वो उनमें, या जिन लोगों को अस्थमा की दिक्कत है उनमें, या जिनको अल्सरेटिव कोलाइटिस है, ठीक है जी, ये भी आंतों की एक बीमारी है अल्सरेटिव कोलाइटिस, इसका भी जो है आगे वीडियो बना करके जिक्र करेंगे। और जिनको थ्रोम्बोसाइटोपिनिया है, थ्रोम्बोसाइटोपिनिया क्या होता है, एक बहुत ही कॉमन टर्म है, और जिन लोगों को डेंगू, डेंगू के बारे में कोई जानकारी है तो उनको थ्रोम्बोसाइटोपिनिया का भी पता होगा। डेंगू में प्लेटलेट्स जो होती हैं वो कम हो जाती हैं, तो प्लेटलेट्स का कम होना ही थ्रोम्बोसाइटोपिनिया कहलाता है। और भी सावधानी बताई गई है कि जो प्रेग्नेंट महिलाएं होती हैं, जो ब्रेस्ट फीडिंग, जो बच्चों को दूध पिला रही हैं, एनीमिया जिनको खून की कमी है, जीआई मालअब्जॉर्प्शन, मालअब्जॉर्प्शन मतलब जिनको, जिनकी आंतें अच्छे से काम नहीं करती हैं, जो भोजन करते हैं उसको अच्छे से पोषण नहीं दे पाती पूरे शरीर को, जिनको पेप्टिक अल्सर डिजीज़ है, जिनको गाउट, गाउट मतलब होता है गठिया, हिपेटिक डिजीज़ जिनको लीवर की बीमारी है, ठीक है जी, रीनल इम्पेयरमेंट मतलब जिनकी किडनी की प्रॉब्लम है, किडनी ख़राब है, तो वो लोग इसका प्रयोग नहीं करें, ठीक है। जिनको थायराइड की बहुत ज़्यादा गंभीर समस्या है, विटामिन के की जिनके शरीर में कमी है, विटामिन के की कमी कहाँ मिलती है, जिनको लीवर की बीमारी होती है, जिनको रीनल कैलकुली हो, जिनको गुर्दों में पथरी हो, वे लोग इसका प्रयोग सोच समझ करके डॉक्टर की, चिकित्सक की सहायता, एडवाइस के बाद करें। हाँ, एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर आता है, और जो लोग इसका सेवन करते हैं उन सभी लोगों को इसके बारे में पता होना चाहिए, इस पॉइंट के बारे में। शुड बी टेकन, ये जो दवाई है विद फूड, ये जो है खाने के साथ, भोजन के साथ ली जानी चाहिए, अदरवाइज़ ये बहुत ज़्यादा एसिडिटी बनाती है और अल्सर भी पेट में आ, कर सकती है, ठीक है जी, एसिडिटी बनाती है, तो फूड, भोजन के साथ ही ली जानी चाहिए, बिल्कुल साफ है बात। और एट टू ट्वेल्व ओज, ओज को जो जो है आप लोग गूगल पे जा कर के कन्वर्ट कर लीजिएगा तो वो एम एल में बता देगा आपको वाटर, ठीक है जी। तो आठ से बारह ओज जो पानी है उसके साथ लें, ताकि जी आई, जी आई मतलब है पेट में, आंतों में से संबंधित दिक्कत ना हो, ठीक है। अब बहुत ही जल्दी जल्दी बात कर लेते हैं कि भाई इस दवाई का प्रयोग किन किन स्थितियों में कराया जाता है। तो दर्द की, दर्द पेन किलर के रूप में भी इसका प्रयोग होता है, बुखार उतारने में भी इसका प्रयोग होता है, आजकल नहीं होता, पहले होता था। तो इसके साथ साथ जो है acute coronary syndrome, acute coronary syndrome होता है हार्ट अटैक, तो जिन लोगों को हार्ट अटैक हो, हुआ है उनमें इस दवाई का बहुत ज़्यादा प्रयोग है और इसकी लोडिंग डोज दी जाती है। और मेंटेनेंस डोज चलती है इसकी, लो डोज में इसकी एस्पिरिन की, वो किन लोगों को चलती है, जिनको एथेरोस्क्लेरोटिक कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़, ये क्या होती है, मतलब जो हार्ट की जो नसें होती हैं उनको कोरोनरी आर्टरीज बोलते हैं। कोरोनरी आर्टरीज के अंदर जब खून के थक्के बनने की संभावना हो या बन चुके हों या उनको स्टंट लगा हो या हार्ट अटैक पहले हुआ हो, ठीक है। तो जिनको हार्ट की नसों की दिक्कत है, मतलब आर्टरीज़ की दिक्कत है, उनमें एथेरोस्क्लेरोटिक मतलब खून के थक्के ना जमे, तो उस चीज़ को बचाने के लिए इसकी लो डोज चलती है। जिन लोगों को दिमाग में कभी नस बंद हुई थी, देखिए दिमाग के अंदर जब कोई बीमारी होती है तो उसको बोलते हैं सी वी ए, ठीक है जी। तो उसमें क्या हो सकता है, उसमें दो स्थितियाँ हो सकती है। एक में हो सकता है कि खून की नस फट गई हो दिमाग के अंदर, उसको बोलते हैं हैमरेज। एक में नस बंद होगी। तो जिन लोगों को दिमाग की नस ब्लॉक हुई थी उन लोगों को भी लो डोज में इसकी डोज दी जाती है। तो ये दवाई जो है वो थोड़ी सावधानीपूर्वक प्रयोग करने वाली दवाई है कि अपने चिकित्सक की सलाह मशवरे के बाद में ही इस दवाई का प्रयोग करना है। आज की यही थी वीडियो और इसमें हमने बताया एस्पिरिन के बारे में। तो कमेंट बॉक्स में आप मुझे लिख करके अपने कोई आपके क्वेश्चन हैं तो वो भी बता सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि आपके जितने भी क्वेश्चन हों उनका आंसर दे सकूं। सौ पर सौ के सौ परसेंट क्वेश्चन का आंसर दे पाना तो देखिए संभव नहीं हो पाता है। अगर वीडियो आप, आपको अच्छी लगी हो तो आप मुझे इस वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।